Hello friends, I am Indrajeet and you are very welcome my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आया हूँ। मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के अंतर्गत जो पात्र महिलाएं थी, उन महिलाओं को जो राशि 10 नवंबर 2023 को मिलने वाली थी, वो राशि अब आप लोगों को मिलेगी 7 नवंबर 2023 को। ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ओके, तारीख से पहले आप लोगों को ये जो राशि है वो मिल रही है। इसे चाहे आप दीपावली का बोनस कहो या धनतेरस का बोनस कहो, आप जो भी मान सकते हो। ओके, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो जारी हो चुका है। मैं आप लोगों को नोटिफिकेशन है, ऑफिशियल चीज़ है वो दिखाने वाला हूँ। हाँ, आप देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है संचालक नायक महिला एवं बाल विकास विभाग से। और ये जो नोटिफिकेशन है 3 नवंबर 2023 को ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है M P W C D dot G O V dot in की वेबसाइट पर रिलीज कर दिया गया है। ओके, ये जो वेब ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इस नोटिफिकेशन में आप देख पाएंगे कि अब की राशि है वो जो आपका दीपावली बोनस है वो कब से आप लोगों को मिलने वाला है। ओके, ये ले, जो लेटर है इस लेटर को मैं आपको पढ़ के दिखा देना चाहता हूँ। ओके, यहाँ पर विषय है मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना 2023 के अंतर्गत जो पात्र हितग्राही को माह नवंबर 2023 की मासिक आर्थिक सहायता की राशि अंतर्गत के संबंध में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना 2023 के अंतर्गत पात्र हितग्राहियों को माह नवंबर 2023 की मासिक आर्थिक सहायता राशि के अंतर्गत निर्धारित तिथि दिनांक 10 नवंबर 2023 के स्थान पर दिनांक 7 नवंबर 2023 मंगलवार को यहाँ पर आप लोगों के खाते में जो राशि है वो ट्रांसफ़र है वो की जाएगी। मध्य प्रदेश विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2023 हेतु प्रभावशील आदर्श आचार संहिता के दृष्टिगत माह नवंबर 2023 की मासिक आर्थिक सहायता राशि का दिनांक 7 नवंबर 2023 को भुगतान केवल उन पात्र हितग्राहियों को किया जाना है जिसमें माह अक्टूबर 2023 की मासिक आर्थिक राशि का सफल भुगतान किया जा चुका है। अब देखिए यहाँ पर ये राशि किस कारण आ रही है। ओके, ये ना दीपावली का बोनस है ना धनतेरस का, ये आचार संहिता लगने के कारण से ये जो आपकी राशि है ये 7 नवंबर को आ रही है। ओके, आचार संहिता लगने के कारण से आप लोगों की जो राशि है जो 10 नवंबर को आती थी वो राशि आप लोगों को 7 नवंबर के दिन 2023 के दिन है वो भुगतान है वो की जाएगी। ओके, यहाँ पर आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। अब यहाँ पर उन महिलाओं को बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर उन महिलाओं को खाते में जो पैसा आएगा, जिनके पास अक्टूबर मंथ में पैसा आया है, ओके, अक्टूबर मंथ में जिनके पास, जिन हितग्राहियों के पास पैसा आया है उन्हीं के पास इस बार भी पैसा है वो आएगा। यहाँ पर स्पष्ट रूप से दे रखा है और ये नोटिफिकेशन आप देख पाएंगे। तदनुसार जिलावार उक्त हितग्राहियों की सूची प्रत्येक जिले के जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग के लॉगिन एवं M P S E D द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। प्रत्येक जिले को कार्यक्रम अधिकारी द्वारा 4 नवंबर एवं 5 नवंबर 2023 को एक उक्त जो सूची है के आधार पर पोर्टल में अपने लॉगिन इसे ई पेमेंट हेतु इलेक्ट्रॉनिक स्वीकृति आदेश एवं डिजिटल साइन साइंड इलेक्ट्रॉनिक्स भुगतान आदेश पोर्टल के माध्यम से आप लोगों को भुगतान हेतु बैंकिंग और अनिवार्य प्रेषित किए जाएंगे, जिसमें कि बैंक द्वारा खाते में अग्रिम जमा राशि से ही हितग्राहियों के खाते में राशि का अंतरण 7 नवंबर 2023 को किया जाएगा। यहाँ स्पष्ट किया जाता है कि दिनांक 4 एवं 5 नवंबर 2023 को शासकीय अवकाश है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं 4 और 5 नवंबर 2023 को सरकारी छुट्टी होने के कारण, ओके, सरकारी छुट्टी होने के कारण ये जो आपका राशि है वो 7 नवंबर को डाली जा रही है। अगर आप लोगों की यहाँ पर 4 और 5 नवंबर को अगर सरकारी अवकाश नहीं होता तो आपकी जो राशि है वो 4 नवंबर को डाली जाती, लेकिन यहाँ पर सरकारी अवकाश होने के कारण आपकी जो राशि है वो 7 नवंबर को डाली जाएगी। परंतु अवकाश अवधि में उक्त कार्यक्रम के अनिवार्य समय अवधि में पूर्ण करना सुरक्षित करें। ओके, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पर महिला एवं बाल विकास विभाग के जो डॉक्टर राम राव भोसले हैं उनके यहाँ पर सिग्नेचर आपको देखने को मिलेगी। ओके, यहाँ पर आप लोगों को बता देना चाहता हूँ ये ना ही दीपावली का बोनस है। ओके, ये जो आपकी राशि है, ओके, ये जो मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के अंतर्गत जो आपकी जो राशि बारह सौ पचास रुपये मिलती है, वही राशि इस बार भी दीपावली पर आप लोगों को बारह सौ रुपये पचास रुपये की राशि है वो मिलेगी। यहीं पर मैं अपना वीडियो समाप्त करूंगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you friends.